किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ramagricultureindia में। किसान भाइयों आज हम बात करने वाले हैं चने के भविष्य के बारे में। जी हाँ किसान भाइयों, अभी हमें चने के भाव के अंदर जोरदार तेज़ी देखने को मिल रही है। तो किसान भाइयों वो तेज़ी कब तक जारी रह सकती है, आगे चने के अंदर हमें मंदी देखने को मिल सकती है या फिर और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। चने के भाव को लेकर पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में बताएंगे। किसान भाइयों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को खेतीबाड़ी से जुड़ी जानकारियों, योजनाओं, तकनीक और मंडी भाव के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें और पास ही में जो घंटे का निशान है उसको ज़रूर चालू करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो किसान भाइयों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। किसान भाइयों बात करें चने के भाव के बारे में तो चने का भाव अभी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों मंडियों के अंदर अभी चना सबसे ऊपर में पचपन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक के आसपास देखने को मिल रहा है। बात करें काटिया चने की तो काटिया चना मंडियों के अंदर पाँच हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। और किसान भैया जो विशाल चना है वो पाँच हज़ार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक सबसे ऊपर में देखने को मिल रहा है। किसान भैया सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद चने का भाव बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि चने की खरीदी निचले स्तर पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है और जो चने की डिमांड है वो त्योहारी सीजन के चलते काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। किसान भैया सरकार का आयातित माल अभी तक भारत नहीं पहुंचा है, जिस कारण से किसान भैया चने के भाव के अंदर जोरदार तेज़ी देखने को मिल रही है। किसान भैया हम बात करें तेज़ी की तो इस तेज़ी को हम शॉर्ट टर्म्स में मान सकते हैं, क्योंकि किसान भैया सरकार ने जो चने के आयात पर फैसला लिया है उसमें अभी तक आगे से कोई भी अपडेट निकल कर नहीं आ रही है। तो किसान भैया जब तक वो अपडेट निकल कर नहीं आती है तब तक आगे भविष्य के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो किसान भाइयों ये थी हमारी आज की अपडेट। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी किसान भाइयों को राम राम।